Hello everyone, welcome back to our YouTube channel trading with JARIT. कैसे हो आप सब लोग? आज का ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है बिकॉज इस वीडियो के अंदर मैं आपको हमारे AUTOBOT के रिगार्डिंग सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करने वाला हूँ। मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप हमारे AUTOBOT को कैसे यूज़ कर सकते हो, उसके अंदर क्या features हैं, किन स्ट्रैटेजीज़ के बेसिस पे वो काम करता है एंड AUTOBOT की क्या एक्यूरेसी है, कितने नंबर ऑफ ट्रेड्स वो लेता है एंड उसके रिगार्डिंग सारी ए टू जेड डिटेल्स आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाली हैं। सो मेक श्योर आप ये वीडियो लास्ट तक देखते हैं ताकि आपको सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर मिल पाए। स्टार्ट करते हैं AUTOBOT रिक्वायरमेंट्स के साथ एंड AUTOBOT को स्टार्ट करने के लिए आपको कौन सी रिक्वायरमेंट्स यहाँ पर फुलफिल करना चाहिए। सो, ज़्यादा नहीं, सिर्फ यहाँ पर तीन ही रिक्वायरमेंट्स हैं जो कि आप फुलफिल अगर करते हो तो आप हमारे AUTOBOT को यूज़ कर सकते हो। पहला रिक्वायरमेंट है यहाँ पर डिवाइस का। AUTOBOT को यूज़ करने के लिए आपके पास एक विंडोज़ का लैपटॉप या फिर पीसी होना चाहिए। अगर आपके पास विंडोज़ का लैपटॉप फिर पीसी नहीं है तो आप हमारे AUTOBOT को एक मैकबुक के अंदर भी यूज़ कर सकते हैं। बट अगर आपके पास एक मैकबुक भी नहीं है एंड आप सोच रहे हैं कि आप AUTOBOT को एंड्रॉयड से ही यूज़ कर लें, so that's not possible. AUTOBOT को यूज़ करने के लिए आपके पास इन तीनों में से कोई डिवाइस होना चाहिए जो कि है विंडोज़, लैपटॉप या फिर पीसी या फिर एक मैकबुक। सो सेकेंड रिक्वायरमेंट है यहाँ पर ट्रेडिंग ब्रोकर का। सो हमारा AUTOBOT पांच ब्रोकर्स को सपोर्ट करता है। अगर आप इन पांचों में से कोई भी ब्रोकर को यूज़ करते हो तो आप हमारे AUTOBOT को भी यहाँ पर यूज़ कर पाओगे। पहला ब्रोकर है Olymptrade, दूसरा है Pocket Option, तीसरा है Quotex, चौथा है Iq option and पांचवा है बिनोमो। सो इन पांचों में से अगर आप कोई भी ब्रोकर को यूज़ करते हो तो आप हमारे AUTOBOT को भी यहाँ पर यूज़ कर पाओगे। तीसरा रिक्वायरमेंट है कि आपको हमारे AUTOBOT को यूज़ करने के लिए अपने ट्रेडिंग अकाउंट के अंदर मिनिमम सेवेंटी यू एस डी का बैलेंस मेंटेन करना है। अगर आपके अकाउंट के अंदर ऑलरेडी सेवेंटी यू एस डी या फिर उससे ज़्यादा का बैलेंस है तो आप यहाँ पर AUTOBOT को यूज़ कर सकते हो। सो ये तीन छोटी सी रिक्वायरमेंट्स हैं जिनको आपको फुलफिल करना है AUTOBOT को यूज़ करने के लिए। अब बढ़ते हैं AUTOBOT की features की तरफ एंड बात कर लेते हैं AUTOBOT को स्टार्ट करने के लिए आपको कौन सी चीज़ें यहाँ पर सेट करनी पड़ती हैं। सो बेसिकली आपको यहाँ पर तीन चीज़ें सेट करनी है AUTOBOT को स्टार्ट करने के लिए, जो कि है trade amount, target and stop loss. आप अपने हिसाब से कोई भी अमाउंट यहाँ पर अपना ट्रेड अमाउंट रख सकते हो and target and stop loss रखकर AUTOBOT को यहाँ पर स्टार्ट कर सकते हो। एंड ऑटो ट्रेडिंग तब तक चालू रहेगी जब तक आपका टारगेट या फिर स्टॉप लॉस अचीव नहीं हो जाता। सो हमारा AUTOBOT किन स्ट्रैटेजीज़ के बेसिस पे काम करता है अब उसके बारे में आपको बता देता हूँ। हमारा AUTOBOT मल्टीपल स्ट्रैटेजीज़ के बेसिस पे काम करता है जो कि प्राइस एक्शन बेस्ड है, यहाँ पर ट्रेंड फॉलोइंग बेस्ड है एंड ट्रेंड रिवर्सल बेस्ड है। हमारे AUTOBOT सिर्फ एक या दो स्ट्रैटेजीज़ नहीं बल्कि मल्टीपल स्ट्रैटेजीज़ को फॉलो करता है, जैसे कि प्राइस एक्शन के अंदर S S N R levels हो गए, एस एन आर लेवल्स हो गए, ट्रेंड लाइन हो गई, एंड यहाँ पर कैंडलस्टिक साइकोलॉजी हो गई। तो यहाँ पर बहुत सारी मल्टीपल स्ट्रैटेजीज़ हैं जिनके बेसिस पे AUTOBOT या फिर बाय या फिर सेल का ट्रेड प्लेस करता है। सो, यहाँ पर आपको AUTOBOT को यूज़ करते समय खुद से कोई भी यहाँ पर स्ट्रैटेजी नहीं प्लेस करना या फिर खुद से आपको मार्केट को एनालाइज नहीं करना, खुद से मैनुअली ट्रेड प्लेस नहीं करना। यहाँ पर सारी ट्रेड्स ऑटोमेटिकली प्लेस होती हैं AUTOBOT की इनबिल्ट स्ट्रैटेजीज़ की मदद से एंड वो तब तक प्लेस होती है जैसे आपको बताया जब तक आपका टारगेट या फिर स्टॉप लॉस अचीव नहीं हो जाता तब तक। हमारे AUTOBOT की एक्यूरेसी की बात कर लेते हैं। सो हमारा AUTOBOT मिनिमम एक्यूरेसी 80% की प्रोवाइड करता है एंड मैक्सिमम एक्यूरेसी 95% की प्रोवाइड करता है। एंड ये मैं बात कर रहा हूँ विदाउट मार्टिंगेल की। हमारे AUTOBOT को यूज़ करने के लिए आपको मार्टिंगेल को यूज़ नहीं करना पड़ता। मार्टिंगेल यूज़ करना चाहते हो तो वो ऑप्शनल है, बट विदाउट मार्टिंगेल ही वो आपको यहाँ पर मिनिमम 80% से लेकर मैक्सिमम 95% तक की एक्यूरेसी प्रोवाइड करता है एंड इन्हीं स्ट्रैटेजीज़ के बेसिस पे ट्रेड करता है जिनके बारे में मैंने अभी आपको बताया। सो, अब बात कर लेते हैं AUTOBOT कितने नंबर ऑफ ट्रेड्स प्लेस करता है। सो वन आवर के अंदर हमारा AUTOBOT यहाँ पर thirty to forty trades place करता है एंड उन्हीं पेयर्स पे प्लेस करता है जिनका यहाँ पर पे आउट यहाँ पर अच्छा खासा होता है। पे आउट क्या होता है वो मैं आपको आगे जाकर बताऊंगा, बट अभी के लिए आप ये समझ सकते हैं कि हमारा AUTOBOT यहाँ पर thirty to forty trades place करता है एंड हमारे AUTOBOT को सेटअप के टाइम पे पांच पेयर्स पे सेटअप किया जाता है जो कि मेन यूएसडी पेयर्स होते हैं, जैसे कि यूरो यूएसडी, जीबीपीयूएसडी, यूएसडी जेपीवाई। ऐसे पांच मेन पेयर्स पे AUTOBOT यहाँ पर सेट किया जाता है जिसके बेसिस पे वो यहाँ पर ट्रेड करता है and thirty to forty trades per hour वो यहाँ पर लेता है। सो, ये तो थे कुछ मेन features हमारे AUTOBOT के जिनके बेसिस पे वो ट्रेड करता है एंड आपको quality and quantity of trades के बारे में मैंने आपको बताया। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं कि हम क्या मनी मैनेजमेंट सजेस्ट करते हैं हमारे AUTOBOT के साथ यूज़ करने के लिए। सो, मानते हैं कि आपके अकाउंट के अंदर हंड्रेड यूएसडी है एंड आप यहाँ पर अपना टारगेट टेन टू फिफ्टीन परसेंट का रखते हो, जो कि हम सजेस्ट करते हैं। फिफ्टीन परसेंट का हम टारगेट सजेस्ट करते हैं, टेन परसेंट का स्टॉप लॉस सजेस्ट करते हैं एंड मानते हैं कि ऑन एन एवरेज आप दस में से आठ दिन यहाँ पर प्रॉफिट करते हो, यानी कि आपका टारगेट हिट होता है। एंड मार्केट के अंदर रिस्क इन्वॉल्व है तो ऑब्वियसली एक या फिर दो दिन आपका यहाँ पर स्टॉप लॉस भी हिट हो सकता है। बाकी आपको AUTOBOT की एक्यूरेसी के बारे में पता है, सो you know कि हमारा AUTOBOT यहाँ पर कितनी अच्छी यहाँ पर रिजल्ट्स प्रोवाइड करता है। सो, यहाँ पर अगर हम इस कैलकुलेशन को एग्जीक्यूट करते हैं तो यहाँ पर निकल कर आता है कि जिन आठ दिन आप यहाँ पर प्रॉफिट करोगे उन दिन आपका फिफ्टीन यूएसडी का प्रॉफिट होएगा। सो फिफ्टीन इंटू एट अगर हम यहाँ पर करते हैं तो वन ट्वेंटी यूएसडी निकल कर आता है। एंड जिन दो दिन हमारा लॉस हुआ यहाँ पर तो हमारा टेन यूएसडी का स्टॉप लॉस था, ten into two twenty USD यहाँ पर हमारा लॉस निकल के आता है। सो अगर हम टेन डेज़ का एवरेज यहाँ पर कैलकुलेट करते हैं, सो वन ट्वेंटी माइनस टेन USD यानी कि हंड्रेड यूएसडी के साथ स्टार्ट करके हमने टेन डेज़ के अंदर ही यहाँ पर हंड्रेड यूएसडी का प्रॉफिट कर लिया, प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो करते हुए, एंड दो दिन के स्टॉप लॉस को भी हमने यहाँ पर इंक्लूड कर लिया है।
And at the end of tenth day यहाँ पर आपका बैलेंस हंड्रेड यूएसडी से बढ़कर टू हंड्रेड यूएसडी हो जाएगा। तो अब आप जो भी यहाँ पर टारगेट एंड स्टॉप लॉस डालोगे वो टू हंड्रेड यूएसडी के बैलेंस की आ, को दिमाग में लेकर यहाँ पर डालोगे, ना कि हंड्रेड यूएसडी के बेसिस पे। तो जो आपका फिफ्टीन परसेंट का टारगेट टेन यूएसडी पे फिफ्टीन यूएसडी रहता था वो अब टू हंड्रेड यूएसडी के बैलेंस पर होकर हो जाएगा थर्टी यूएसडी। यानी कि जैसे जैसे आपका बैलेंस यहाँ पर ग्रो होगा वैसे ही आप अपने यहाँ पर टारगेट एंड स्टॉप लॉस को भी इंक्रीज़ कर सकते हो एंड अपने प्रॉफिट्स को मैक्सिमाइज़ कर सकते हो एंड अपने रिस्क को यहाँ पर मिनिमाइज़ कर सकते हो एंड वो भी प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट के साथ। सो, ये तो था सजेस्टेड मनी मैनेजमेंट जो कि हम अपने सब्सक्राइबर्स को बोलते हैं यूज़ करने के लिए। एंड आप अपने हिसाब से कोई भी यहाँ पर टारगेट एंड स्टॉप लॉस को यहाँ पर सेट कर सकते हो। एंड एक फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन ये भी आता है कि सर मान लेते हैं हमारा डेली टारगेट यहाँ पर अचीव हो गया, तो क्या हम अपने AUTOBOT को यहाँ पर दोबारा से स्टार्ट कर सकते हैं? सो येस, आप AUTOBOT को जितनी बार चाहो उतनी बार यहाँ पर स्टार्ट कर सकते हो। बट ऑब्वियसली अगर आपका एक बार यहाँ पर टारगेट हिट हो गया सो बेहतर है कि मनी मैनेजमेंट को फॉलो करें एंड यहाँ पर दोबारा से नेक्स्ट डे आए ट्रेड करने के लिए। बट हमारा AUTOBOT यहाँ पर ट्वेंटी फोर सेवन है, आप हमारे AUTOBOT को लाइव मार्केट के अंदर भी यूज़ कर सकते हो एंड ओटीसी मार्केट के अंदर भी यूज़ कर सकते हो। लाइव मार्केट वो मार्केट होता है जो कि मंडे टू फ्राइडे रहता है, जो रेगुलर पेयर्स पे काम करता है। एंड ओटीसी मार्केट आप देखते होगे मोस्ट ऑफ द डेज यहाँ पर अवेलेबल रहता है, सैटरडे संडे तो रहता ही है, लेकिन मंडे टू फ्राइडे भी सुबह के टाइम पे एंड लेट नाइट के टाइम पे यहाँ पर ओटीसी मार्केट ही रहता है। सो आप हमारे AUTOBOT को ट्वेंटी फोर सेवन यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। अगला फीचर हमारे AUTOBOT के अंदर जो आपको देखने को मिलता है वो है कॉपी ट्रेडिंग का। सो कॉपी ट्रेडिंग फीचर की मदद से आप मेरे पर्सनल Trades एंड हमारी एक्सपर्ट ट्रेडर्स की टीम को भी कॉपी कर सकते हो। तो जब भी हम अपने ब्रोकर अकाउंट के अंदर कोई भी ट्रेड प्लेस करते हैं तो ऑटोमेटिकली हमारे सब्सक्राइबर अकाउंट के अंदर भी प्लेस हो जाती हैं, जिसकी मदद से आप हमारे खुद के Trades की कॉपी कर सकते हो। एंड हम दिन में लिमिटेड Trades लेते हैं बट सिर्फ सौ शॉर्ट Trades लेते हैं। ऑटो ट्रेडिंग को तो आप ट्वेंटी फोर सेवन यूज़ कर सकते हो, साथ में आप हमारी खुद की पर्सनल Trades भी कॉपी कर सकते हो, जिसकी मदद से आपकी एक्यूरेसी भी यहाँ पर इंक्रीज़ होगी एंड आपके यहाँ पर प्रॉफिट्स भी इंक्रीज़ होंगे। एंड यहाँ पर अच्छी बात यह है कि कॉपी ट्रेडिंग का कोई अलग से फ़ीस नहीं है या फिर अलग से कोई चार्जेस नहीं है। अगर आप कॉपी ट्रेडिंग को यूज़ करना चाहते हो तो आपके पास सिर्फ एक AUTOBOT का लाइसेंस होना चाहिए एंड उसके बाद आप फ्री में कॉपी ट्रेडिंग को भी यूज़ कर सकते हो। ना तो आपको हमारे लिंक से कोई अकाउंट बनाना है, ना आपको कोई एडिशनल फ़ीस पे करनी है, ना ही आपको कोई प्रॉफिट शेयरिंग का यहाँ पर यूज़ करना है। सिंपली आप हमारे AUTOBOT के लाइसेंस के साथ कॉपी ट्रेडिंग सेशन को भी ज्वाइन कर सकते हो एंड हमारी पर्सनल Trades को भी कॉपी कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं न्यूली एडेड features के बारे में। सो हमने लेटेस्ट अपडेट के अंदर यहाँ पर बहुत सारे features ऐड करे हैं। कुछ features हमने इसी मंथ ऐड करे हैं, कुछ features यहाँ पर पुराने भी थे, लेकिन मैंने उन features को यूट्यूब के अंदर एक डिटेल्ड वीडियो के अंदर नहीं बताया था।
बिकॉज डिटेल वीडियो बनाए भी यहाँ पर आई थिंक दो तीन महीने हो गए हैं, इसलिए जो इस टाइम फ्रेम के दौरान नए फीचर्स ऐड हुए हैं अब मैं आपको वो बताने वाला हूँ। सो, सबसे इंपॉर्टेंट फीचर जो यहाँ पर ऐड हुआ है वो है मिनिमम पे आउट का। सो अब आप हमारे AUTOBOT को मिनिमम पे आउट के साथ यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मार्केट के अंदर कुछ मेन पेयर्स हैं जो कि सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा का पे आउट दे रहे हैं एंड आप उन्हीं पे आउट वाले पेयर्स के साथ ट्रेड करना चाहते हो तो आप हमारे AUTOBOT के अंदर मिनिमम पे आउट सेवेंटी परसेंट का सेट कर सकते हो। तो वो सिर्फ उन्हीं पेयर्स के अंदर ट्रेड लेगा जिनका पे आउट सेवेंटी परसेंट या फिर उससे ज़्यादा है। अगर इस दौरान बीच में कोई पेयर का पे आउट गिर के सिक्सटी परसेंट हो जाता है तो हमारा AUTOBOT ऑटोमेटिकली उस पेयर को डिसकंटिन्यू कर देगा एंड उसकी जगह कोई दूसरा पेयर पिक करेगा जिसके अंदर सेवेंटी परसेंट या फिर ज़्यादा पे आउट उस समय अवेलेबल है। सो, ये तो मिनिमम है पे आउट का फीचर हो गया। सेकंड फीचर जो हमने ऐड करा है वो है ट्रेड लिमिट्स। सो अब आप हमारे AUTOBOT की ट्रेड्स को लिमिट भी कर सकते हैं। काफ़ी लोग का डिमांड ये रहता था कि सर हम चाहते हैं कि हमारा AUTOBOT सिर्फ फिफ्टी ट्रेड्स प्लेस करे या फिर सिक्सटी ट्रेड्स प्लेस करे, सेवेंटी ट्रेड्स प्लेस करे, जो भी आपका अमाउंट है आप चाहते हो कि AUTOBOT सिर्फ मैक्सिमम इतने ही ट्रेड्स प्लेस करे, तो आप वो ट्रेड लिमिट को भी यहाँ पर सेट कर सकते हो। सो मानते हैं कि आपने फिफ्टी ट्रेड्स के यहाँ पर एक लिमिट प्लेस करा है, तो जैसे ही AUTOBOT के यहाँ पर फिफ्टी ट्रेड्स प्लेस हो जाएंगी तो वो ऑटो ट्रेडिंग को यहाँ पर स्टॉप कर देगा। नो मैटर आपका टारगेट या फिर स्टॉप लॉस अचीव हुआ है कि नहीं, जब यहाँ पर फिफ्टी ट्रेड्स अचीव हो जाएंगी तो AUTOBOT यहाँ पर स्टॉप हो जाएगा। एंड ये फीचर ऑप्शनल है, अगर आप चाहो तो इसको यूज़ कर सकते हो, otherwise target and stop loss तो यहाँ पर है ही, जो कि मेन फीचर है हमारे AUTOBOT का। सो आप टारगेट एंड स्टॉप लॉस को भी यूज़ कर सकते हो एंड चाहो तो अपनी ट्रेड को लिमिट भी कर सकते हो। एंड ट्रेड लिमिट के अंदर यहाँ पर दूसरा फीचर ये भी है कि आप सेम टाइम के अंदर भी AUTOBOT की ट्रेड की ट्रेड को लिमिट कर सकते हो। तो मानते हैं कि AUTOBOT एक मिनट के अंदर तीन ट्रेड्स प्लेस कर रहा है एंड आप चाहते हो कि वो सिर्फ दो ही प्लेस करे, तो आप यहाँ पर number of trades at same time को यहाँ पर टू प्लेस कर सकते हो। तो हमारा AUTOBOT कभी भी एक टाइम पर दो से ज़्यादा ट्रेड प्लेस नहीं करेगा, मैक्सिमम दो ट्रेड प्लेस करेगा एंड जैसे ही वो ट्रेड्स ओवर होंगी तो वो नेक्स्ट ट्रेड यहाँ पर प्लेस करेगा, जो कि किसी भी at any point of time दो से ज़्यादा एक्सीड नहीं करेंगी। आप इन ट्रेड लिमिट्स को बढ़ाकर तीन भी कर सकते हो, चार भी कर सकते हो, जो आप चाहो। वैसे तो एक टाइम पे AUTOBOT तीन से ज़्यादा ट्रेड्स प्लेस नहीं करता, बट फिर भी जो लोग चाहते हैं कि वो कम ट्रेड्स प्लेस करे, चाहे ऑटो ट्रेडिंग को यहाँ पर थोड़ा टाइम लग जाए उनके टारगेट को अचीव करने के लिए, लेकिन वो चाहते हैं कि यहाँ पर AUTOBOT यहाँ पर एक टाइम पर दो ट्रेड प्लेस करे या फिर तीन ट्रेड प्लेस करे, तो वो यहाँ पर ये लिमिट भी ऐड कर सकते हैं AUTOBOT के अंदर। ऑन एन एवरेज बात करते हैं कि AUTOBOT कितना टाइम लेता है टारगेट को अचीव करने के लिए। So assuming the same one percent trade amount and fifteen percent target and stop loss, यहाँ पर हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हमारा ऑटो ट्रेडिंग का target within one to two hours यहाँ पर अचीव हो जाए। यहाँ पर वन आवर तो AUTOBOT को लगता ही है एंड वन आवर से पहले हो जाए तो अच्छी बात है। हो सकता है कि आप यहाँ पर पेयर ज़्यादा ऐड कर रहे हो या फिर ट्रेड लिमिट्स यूज़ नहीं कर रहे हो, बट अगर आप ट्रेड लिमिट्स को यूज़ भी करते हो, आप चाहते हो कि किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पे AUTOBOT दो से ज़्यादा ट्रेड्स प्लेस ना करे, तो भी मैक्सिमम टू आवर्स के अंदर आपका यहाँ पर टारगेट या फिर स्टॉप लॉस अचीव हो जाएगा एंड ऑटो ट्रेडिंग यहाँ पर ऑटोमेटिकली स्टॉप हो जाएगी। बीच में आपको AUTOBOT को यहाँ पर पॉज करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही आपका target and stop loss hit होता है तो ऑटो ट्रेडिंग ऑटोमेटिकली यहाँ पर स्टॉप हो जाती है। उसके बाद आप चाहो तो दोबारा से रीस्टार्ट भी कर सकते हो या फिर नेक्स्ट डे यूज़ कर सकते हो। तो ये तो था ट्रेड लिमिट का फीचर, यानी कि आप डेली Trades को भी लिमिट कर सकते हो and trades at same time को भी यहाँ पर लिमिट कर सकते हो। तीसरा फीचर हमने यहाँ पर जो ऐड करा है वो है इम्प्रूव्ड स्ट्रैटेजीज़ का। तो हमने लेटेस्ट अपडेट के अंदर काफ़ी इंप्रूवमेंट्स करी हैं हमारी स्ट्रैटेजीज़ के अंदर एंड यहाँ पर कुछ नई स्ट्रैटेजीज़ को भी इंप्लीमेंट करा है जिनके बेसिस पे AUTOBOT यहाँ पर ट्रेड प्लेस करता है। जैसे मैंने आपको बताया हमारा AUTOBOT यहाँ पर मल्टीपल स्ट्रैटेजीज़ के बेसिस पे काम करता है जो कि टाइम टू टाइम ऑटोमेटिकली यहाँ पर अपडेट होती रहती हैं। तो हमने लेटेस्ट अपडेट के अंदर भी जो सबसे बेस्ट स्ट्रैटेजीज़ थी उनको यहाँ पर ऐड करा है एंड हमने जो अपनी एग्जिस्टिंग स्ट्रैटेजीज़ थी उनको भी यहाँ पर अपग्रेड करा है। तो यहाँ पर पूरा का पूरा यहाँ पर AUTOBOT पावरफुल एक्यूरेसी के साथ रेडी हो चुका है। AUTOBOT की पहले भी एक्यूरेसी बढ़िया थी, अब और इंक्रीज्ड हो गई है क्योंकि हमने यहाँ पर नई स्ट्रैटेजीज इंप्लीमेंट करी हैं एंड पुरानी स्ट्रैटेजीज़ को भी मैक्सिमम लेवल तक अपडेट किया है इस पर्टिकुलर अपडेट के अंदर। हम बात कर लेते हैं फोर्थ न्यूली एडेड फीचर के बारे में जो कि इस अपडेट के अंदर ऐड हुआ है, वो है न्यूज़ फिल्टर। सो अब आप हमारे AUTOBOT के अंदर न्यूज़ को भी फ़िल्टर कर सकते हैं, यानी कि जो मेजर इम्पैक्ट न्यूज़ होती हैं अब आप उनको भी फ़िल्टर कर सकते हैं, जैसे कि N F P, P P I, C P I, non farm payrolls, ये जो मैक्सिमम इम्पैक्ट वाले न्यूज़ इवेंट होते हैं अब आप इनको भी फ़िल्टर कर सकते हो। सो मान लेते हैं शाम के छः बजे एन एफ पी का यहाँ पर इवेंट है, तो अगर आप यहाँ पर न्यूज़ फिल्टर को इनेबल करते हो तो न्यूज़ से पाँच मिनट पहले और पाँच मिनट बाद तक ऑटो ट्रेडिंग यहाँ पर स्टॉप हो जाएगी एंड जैसे ही यहाँ पर छः बज के पाँच मिनट होंगे तो ऑटो ट्रेडिंग यहाँ पर ऑटोमेटिकली रिज्यूम हो जाएगी। तो इससे होगा क्या, जो मैक्सिमम वोलेटिलिटी का टाइम होता है मार्केट का वो यहाँ पर स्किप हो जाएगा क्योंकि आपने यहाँ पर न्यूज़ फिल्टर को ऐड करा है। एंड ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फीचर है because इससे आप अपनी न्यूज़ को यहाँ पर फ़िल्टर कर पाओगे। जैसे ही यहाँ पर मार्केट के अंदर कोई न्यूज़ इवेंट होता है तो ऑटोमेटिकली वो AUTOBOT के अंदर अपडेट हो जाता है। रेगुलरली यहाँ पर न्यूज़ इवेंट्स अपडेट होते हैं तो उनको भी अब आप यहाँ पर फ़िल्टर कर सकते हो। तो ये थे कुछ न्यूली एडेड फीचर्स हमारे AUTOBOT के एंड जो पुराने फीचर्स थे उनके बारे में भी मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बताया। सो अब बात कर लेते हैं AUTOBOT के इंस्टॉलेशन प्रोसेस के बारे में। तो जब आप AUTOBOT का कोई भी लाइसेंस परचेज़ करते हैं वन मंथ, थ्री मंथ या फिर वन ईयर लाइसेंस, तो उसके बाद हमारी टीम एनीडेस्क या फिर टीम व्यूअर के थ्रू आपके सिस्टम के अंदर यहाँ पर सारा इंस्टॉलेशन कंप्लीट करके देगी। Installation process ten to fifteen minutes का ही होता है एंड उसके बाद आपका इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो जाएगा। And as soon the installation is completed आपके अकाउंट के अंदर ऑटो ट्रेडिंग स्टार्ट हो जाएगी। एंड साथ में आपको ट्यूटोरियल वीडियोस भी मिलेंगे जिनके अंदर सब कुछ एक्सप्लेन रहता है कि आप हमारे ऑटोबॉट को शुरू से कैसे स्टार्ट कर सकते हो, कैसे टारगेट स्टॉप लॉस सेट कर सकते हो। एंड सारी डिटेल्ड वीडियोस जो आपको हैं वो आपको इंस्टॉलेशन के बाद मिलती हैं, जिनको यूज़ करके आप अपने ऑटोबॉट को demo account and real account दोनों के अंदर यूज़ कर सकते हो। सो उम्मीद करता हूँ ये पूरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आप ऑटोबॉट का लाइसेंस लेना चाहते हैं तो आप हमको टेलीग्राम पे कांटेक्ट कर सकते हैं, सारी डिटेल्स आपको टेलीग्राम पे मिल जाएंगी। टेलीग्राम का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट बॉक्स दोनों में दे रहा हूँ, तो आप वहाँ से जाकर हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पर हम डेली बेसिस पे फीडबैक्स डालते रहते हैं, ऑटोबॉट के रिजल्ट्स अपडेट करते रहते हैं, फ्री सिग्नल्स वगैरह सारी इन्फॉर्मेशन आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। सो मेक श्योर आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करते हैं। Alright guys, thanks for watching this video. मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के अंदर।